आज आपको ब्रह्म सक्ति रोग के लक्षडवा सफल इलाज बताने जा रहा हूं एदि आपको इसे सम्मदित कोई समस्या हो तो निशुल प्रामर से तुझी ये गए नंबर पर काल अथवा बार्शब करें ब्रह्म सक्ति लोगियों को मनोविकार मानो बिस्तर पर अनिव्यक्टि लेटा हो जिसका होमियोपाथिक उप्चार मैं पेट्रोलियम 3x चार चार भून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो बिस्तर धसा जा रहा है उस रोगि को बेट्रेशिया 30 वा बेलाड़न दो सव चार चार भून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो बिस्तर बहुत गड़ा है वज़े रोगि को अर्निका क्यू दस मुन सुबह दस मुन साम बेट्रेशिया चार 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 भून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो कोई गाली दे रहा है या गल्ती निकाल रहा है वज़े रोगि को कोकेन थ्रियक्स चार चार भून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो कोई कतल कर रहा है वज़े रोगि को केली ब्रूम तीस चार चार भून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो टुकडे टुकडे किया जा रहा है और इधर-भर विक्हरा जा रहा है आईसे रोगियों को बैप्टेशिया 204 पूं दिन में तिन पढ़ द那么 चाहिए मानो मकान गिर रहा है और वह उसके नीचे कुछला जा रहा है आइसे रोगी को अरजेंडर नाइटिकम दो सो चार चार भून दिन में तिन बर देना चाहिए मानो उसकी मित्यू हो गई है आइसे रोगी को लाइकेसिस तीस और ओपियम तीस चार चार भून दिन में तिन बर देना चाहिए मानो वह राक्षस है कोसता है कजमे खाता है ऐसे रोगी को एनाकाडियम तीस, चर-चर बून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो उसका सर्मुनास हो रहा है वह नरक्बास करेगा ऐसे रोगी को एकोनाइट ठर्टी, चर-चर बून दिन में पर देना चाहिए। मानो उसमें दो व्यक्ति हैं। अश्य रोगी को एनाकाडियम तीस चर्चर बुंदिन में तिन पर देना चाहिए। मानो काले बादलों से धका हुआ है। सारा जगत अन्दकार में है और भ्यानक है। उसको अर्जेंटम नाइटिकम तीस चर्चर दिन में तिन बार दिना चाहिए मानो कुर्सी के नीचे से कोई चुभा दोड़ रहा है और वह भायभीत हो गया है उसको इतूजा सिक्स चरचरभुन दिन में तिन बार दिना चाहिए मानो किसी अपराद में दोस्ति ठाराया गया जो उसने उससे नहीं हुआ है वैसे रोगी को सेल सेक्स लेनम सिट्स एक्स चारचार बुंदिन में तीन बार देना चाहिए मानो अंग खोकले है वैसे रोगी को काकुलस सिट्स एक्स चारचार बुंदिन में तीन बार देना चाहिए मानु अजनवी वाताबर्ण में है साइक्यूटा ठर्टी चर्चर भून दिन में तिन बादेना चाहिए मानु हलका हो गया है केवल आत्मा है हवा में तैर रहा है वहिशरोगी को हाइपेरिकम ठर्टी चर्चर भून देना चाहिए मानु कांच लखड़ी आदी का बना है वहिशरोगी को थूजा क्यूँ दस मुन सुबह दस मुन साम देना चाहिए मानु कारवार में लगा हुआ है वहिशरोगी को ब्राइनिया ठटी चर्चर भून दिन में तिन बादेना चाहिए मानो शत्रों से सताया जा रहा है आश्चे रोगी को एनकाडियम 6X चर्चर बुंदिन में तिन बर देना चाहिए मानो 20 दिया जा रहा है आश्चे रोगी को लेकेशिस 200 चर्चर बुंदिन में तिन बर देना चाहिए मानो उसमें दो इच्छा सक्तियां है पास्टे रोगी को एनकाडियम 30 चारचर बुंदिन में तिन बार देना चाहिए मानो उसके पेट में मस्तिस्क है तो मर्कूरियस पेरे 6X चारचर बुंदिन में तिन बार देना चाहिए मानो गर्भवती है या उसके उदर में कोई जीवित वस्तु है ऐसे रोगी को ओपियम 30 चारचार बुंदिन में तीन बार देना चाहिए मानो पीछा किया जा रहा है ऐसे रोगी को एनकाडियम 6X बुंदिन में तीन बार देना चाहिए मानो आत्मा और शरीर अलग अलग हो रही है आइसे रोगी को एनाकाडियम 6X चारचार भूंदिन में तिन बार देना चाहिए मानो शरीर फूल गया है आइसे रोगी को अरजेंटम नाइटरिगम 30 चारचार भूंदिन में तिन बार देना चाहिए मानो आधी दैविक बंदन है, थूजा क्यू और एनकाडियम 30, दोनों को चारचर भून दिन में तिन बार देना चाहिए, मानो बहुत रोक ग्रास्त है, चो आर्सेनीक 30, चारचर भून दिन में तिन बार देना चाहिए मानो बहुत धनवान है, फास्वोरह 200, प्लेटनम 30, दोनों को मिला कर चारचर भून दिन में तिन बार देना चाहिए, मानो चीजे बड़ी हो गई है, ऐसे रोकिको एनकाडियम 30, एगेरिकस 30, दोनों को मिला कर चारचर भून दिन में तिन बार देना चाहिए, मानो सभी आइसे रोगी को कमफोरा 30, मोनो ब्रो 30, दोनोों को मिला कि चार-चार बुन दिन में 3 बार देना चाहे, मानो सभी चीज़ें छोटी है, आइसे रोगी को प्लेटनम 6X, चार-चार बुन दिन में 3 बार देना चाहे, धन्यवाया,